नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आज मैं बात करने वाला हूं Ashok leyland लिमिटेड और Tata motors लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं जुलाई मंथ की सेल्स के बारे में और सेल्स देख के हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि Auto sector में revival आना शुरू हो चुका है या फिर अभी revival आना इनमें बाकी है। और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इनके जो स्टॉक्स हैं वो बॉटम लाइन बना चुके हैं कि नहीं और क्या हम करंट मार्केट प्राइस में इन स्टॉक्स को एकुमुलेट कर सकते हैं कि नहीं, ये हम जो है वो दोस्तों पूरा पूरा जानने की कोशिश जो है वो दोस्तों करेंगे। तो दोस्तों चलिए पहले देखते हैं इनकी सेल्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Hinduja group flagship firm Ashok Leyland on Wednesday reported 75% decline in medium and heavy commercial vehicle sales volume in July to 1499 units from 6017 units a year ago. तो दोस्तों आप फॉल जो हो दोस्तों डेफिनेटली देखने को मिल रहा है, बट एक मैं बात बोलूं, अगर आप जून के कंपैरिजन में देखते हो, I mean to से पिछले महीने के कंपैरिजन में देखते हो, तो आपको जो है दोस्तों अच्छी खासी रिकवरी जो है वो दोस्तों देखने को मिल रही है। तो दोस्तों ये आपको जो है दोस्तों जरूर ध्यान होना चाहिए। अगर मैं बात करूं दोस्तों M N H C B trucks की, तो इन्होंने पिछले महीने 632 जो है वो दोस्तों ट्रक्स बेचे थे और अगर बसेस की बात करूं तो मात्र 123 बसेस जो है वो दोस्तों इन्होंने बेची थी। और टोटल की अगर मैं बात करूं तो 755 जो है वो दोस्तों इन्होंने जो है वो दोस्तों M N H C B जो है वो व्हीकल्स बेचे थे। तो इसके कंपैरिजन में आप देख सकते हैं आपको अच्छा खासा जो है दोस्तों जंप आता हुआ दिख रहा है। उसके बाद Tata motors ने जो है वो दोस्तों हमें काफी ज्यादा चुकाया है। इतनी ज्यादा एक्सेप्टेशन मुझे नहीं थी, मैंने सोचा था डेफिनेटली इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी Tata motors में, बट इतनी ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिली थी मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। आपने ऐसा सोचा था कि नहीं, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और Tata motors में मैंने आपको पहले भी बोला है कि यहाँ पे अगर आप बैलेंस शीट या प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में कुछ ढूंढते हो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। अच्छा रेशियोज देखिए, कुछ भी देखिए, आपको कुछ भी अच्छा नहीं मिलेगा। यहाँ पे अगर आपको अपना पैसा लगाना है तो आपको बस एक ही चीज देखनी पड़ेगी, वो है दोस्तों ब्रांड, हिस्ट्री और ट्रस्ट। अगर आप इन चीजों पे बिलीव करते हैं तो आप Tata motors में पैसा लगा सकते हैं, वरना अगर आप Fundamental Analysis करके या फिर टेक्निकल एनालिसिस ही करके अगर आप इसमें निवेश लगाना चाहते हैं, उसमें शायद आपको अच्छा मौका जो है वो ना लगे, क्योंकि आप उसमें फंडामेंटल्स में देखोगे कि इसका जो ग्रोथ है वो कम ही होता जा रहा है। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रांड का जो नाम होता है वो आपको दर्शाता है कि हम किसी भी दौर से जो है वो दोस्तों निकल सकते हैं, किसी भी पेंडेमिक से हम निकलना चाहते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो Tata Motors has recorded 43% increase in sales in July 2020। ये दोस्तों आप देख सकते हो 43% का जो है दोस्तों इंक्रीज देखने को मिला है, शानदार जो है दोस्तों इंक्रीज देखने को मिला है। सेल्स की अगर मैं बात करूं तो पिछले साल पिछले मंथ में इन्होंने 15, आई मीन टू से इन्होंने 10,485 यूनिट्स का दोस्तों सेल्स किया था और अगर मैं अभी की बात करूं तो इन्होंने लगभग 15,000 के आसपास की सेल्स की है। शानदार जो है दोस्तों परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। उसके बाद अगर मैं बात करूं Ashok leyland की तो यहां पे आप देख सकते हो while M N HCV truck sales dropped by 70% to 1,385 units from 4,667 units. M and HCV buses sales dipped 92% to 114 units from 1,350 units. तो दोस्तों आप देख सकते हैं इनकी जो बसेस की सेल्स हैं उसमें भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है। अगर आप जून के कंपैरिजन में देखते हैं तो दोस्तों आपको डेफिनेटली जो है वो गिरावट देखने को मिलेगी बसेस में। इन्होंने 123 जो है वो दोस्तों बसेस जो है वो से, सेल की थी, तो इसका भी आप ध्यान रख सकते हैं। बट डेफिनेटली ट्रक्स की अगर मैं बात करूं तो उसमें अच्छी खासी इंप्रूवमेंट जो है वो आती हुई दिख रही है। उसके बाद अगर मैं बात करूं लाइट कमर्शियल व्हीकल्स की तो लाइट कमर्शियल व्हीकल्स में आपको अच्छा खासा जो है दोस्तों मूव आता हुआ दिख रहा है। पिछले मंथ की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों पिछले मंथ इन्होंने लगभग लगभग 62% का फॉल जो है वो दोस्तों दिखाया था और यहां पे आप देख सकते हो इन्होंने 2783 यूनिट्स जो है वो दोस्तों सेल किए हैं और पिछले साल पिछले मंथ की अगर मैं बात करूं तो 4083 यूनिट्स जो है वो दोस्तों इन्होंने जो है वो दोस्तों सेल किए हैं। उसके बाद अगर मैं Tata motors की बात करूं तो दोस्तों आप देख सकते हो this is the company's highest sales over the past 16 months which allowed the automaker to gain a third spot on the list of largest automakers in July 2020, overtaking Mahindra by a margin of about 4000 units. तो दोस्तों आप जो है वो देख सकते हैं ये जो है वो काबिले तारीफ जो है दोस्तों इन्होंने किया है। मैं नहीं जानता ये कैसे कर पाए हैं, बट इन्होंने बहुत ही शानदार काम किया है। मैनेजमेंट जो है वो दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है और अगर मैनेजमेंट अच्छे से काम करता है तभी इस तरह की अचीवमेंट्स जो है वो दोस्तों आपको देखने को मिलती हैं। 16 मंथ का जो है वो दोस्तों इनको जो है वो रिकॉर्ड सेल्स देखने को मिली है।
उसके बाद इन्होंने थर्ड स्पॉट जो है वो दोस्तों गेन किया है लार्जेस्ट ऑटोमेकर्स इन जुलाई 2020 शानदार जो है वो दोस्तों आपको देखने को मिला है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ Ashok leyland की तो टोटल सेल्स आप देख सकते हो अभी भी आपको डिप देखने को मिल रही है। इसमें 58% की जो है दोस्तों आपको डिप देखने को मिल रही है टोटल टोटल व्हीकल में। और ये जो बात करूं पिछले साल पिछले महीने की तो 10,100 यूनिट्स जो है वो दोस्तों इन्होंने बेचे थे और अभी लगभग 4,282 यूनिट्स जो है दोस्तों इन्होंने सेल किए हैं। डेफिनेटली गिरावट देखने को मिल रही है, बट अगर आप जून या फिर उसके पहले मंथ्स की अगर आप बात करें लॉकडाउन के दौरान तो उससे काफी काफी ज्यादा जो है दोस्तों आपको इंप्रूवमेंट आती हुई दिख रही है। उसके बाद मैं बात करूं Tata मोटर्स की, the brands market share also increase to 7.6% as against 5.3% in July 2019। तो Tata मोटर्स जो है वो दोस्तों काफी ज्यादा चौंका रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो चलिए दोस्तों अभी बात करते हैं कि क्या आपको इन स्टॉक्स में निवेश करना चाहिए कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हो एक साल का अगर मैं मूव का बात करूं तो लगभग लगभग स्टॉक्स जो है दोस्तों एक जैसा परफॉर्म कर रहे हैं। बीच में थोड़ा सा जो है वो आपको ज्यादा फर्क देखने को मिल रहा है, बट मैक्सिमम अगर आप देखें तो एक जैसा ही परफॉर्म जो दोस्तों करते हैं। तो मैं आपको एक सलाह दूंगा कि आप करंट मार्केट प्राइस में एकोमुलेट जरूर कर सकते हैं और टाटा मोटर जैसे स्टॉक में तो आप जो है दोस्तों कर ही सकते हैं। इनमें मैंने आपको एक ही सलाह दी है कि इस तरह स्टॉक में, इस तरह के स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बेटर रहते हैं, बट एक ही चीज जो आपको मैटर करती है वो है भाव। अगर भाव अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है, इसलिए अगर आप एकोमुलेट करने की सोच रहे हैं इस प्राइस पे तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बात की थी क्या ये revival का समय आ चुका है, तो डेफिनेटली revival का समय आ चुका है। उसके बाद बात करते हैं कि क्या ये टू व्हीलर्स के मुकाबले में कर पाएंगे, तो दोस्तों डेफिनेटली हो सकता है कि उस तरह का परफॉर्म ना कर पाए। पहला फोकस तो अगर आपका टू व्हीलर्स की तरफ हो तो वो आपका बेटर चॉइस है, बट अगर आप फोर व्हीलर्स की तरफ ध्यान दे रहे हैं तो मैं आपको पहला सजेशन दूंगा कि आप मारुति सुजुकी की तरफ दें, और अगर आप ट्रक्स को कोई स्टॉक देख रहे हैं तो दोस्तों आप इन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म जो है वो दोस्तों सोच रहे हैं, लॉन्ग टर्म में आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि आपको जो है दोस्तों पहले जब ये स्टॉक्स चलेंगे तो टू व्हीलर्स में आपको मूव आता हुआ दिखेगा, फिर आपको फोर व्हीलर्स में मूव आता हुआ दिखेगा। आपको जो भी करना है वो आपको ब्रांड में ट्रस्ट करना है। अगर आप इनके फंडामेंटल्स में जाने की कोशिश करेंगे तो आपको जो है दोस्तों भारी नुकसान हो सकता है, क्योंकि आपको कुछ भी अच्छा नहीं दिखेगा। जस्ट आपको लॉजिक्स लगाने हैं, जस्ट आपको ये देखना है कि आने वाले समय में ये रिवाइव हो पाएंगे कि नहीं।
अगर आप डेट टू इक्विटी रेशियो देखोगे Tata motors का तो फिर भी आपको परेशानी हो सकती है, इसलिए आपको ब्रांड में जो है दोस्तों यकीन करना है। उसके बाद बात करते हैं कि क्या ये स्टॉक्स बॉटम लाइन बना चुके हैं। तो दोस्तों मेरा ये बाब जवाब जो होगा वो ये होगा कि डेफिनेटली ये अपना बॉटम लाइन बना चुके हैं और मुझे नहीं लगता कि ये फिर से अपने लोस पे आएंगे। उसके लिए कोई बड़ा कांड होना पड़ेगा और कांड क्या होगा मैं नहीं जानता। हो सकता है कि चाइना और इंडिया का वॉर हो जाए या वर्ल्ड वॉर हो जाए, वो अलग बात है। और अगर आप इस पे शर्त या बेट लगाना चाहते हैं कि वॉर हो जाएगा, मार्केट गिर जाएगा, फिर से 6000 आ जाएगा, तो आप ये लेके चल सकते हैं कि वर्ल्ड में कुछ कांड हो जाए। उसका वेट अगर आप करते रहें तो वो बेटर रहेगा आपके लिए, अगर आप 6000 का मार्केट में वेट कर रहे हैं तो। मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कर दिया है कि आपको जो दोस्तों किस फेवर में रहना है। इस तरह के स्टॉक एक्युमुलेट करना बेटर रहेगा। इसमें मैंने आपको एक सलाह नहीं दी कि आप लमसम अमाउंट लगाएं, मैंने एक्युमुलेट वर्ड का इस्तेमाल किया है, वो मैंने तभी किया है कि लमसम अमाउंट जो दोस्तों मैं आपको इनमें लगाने की बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगा। तो अगर आप लमसम अमाउंट लगाने की थोड़ा सोच रहे हैं तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप उन सेक्टर पे ज़्यादा फोकस करें जो अभी चल रहे हैं। Let's say pharma हो गया या फिर एफएमसीजी, वो आपके लिए बेटर रहेंगे। वो लॉन्ग टर्म में आपको जो है वो सेल्स में कभी गिरावट जो है वो देखने को नहीं मिलेगी। माइनर सी डिप जो है वो आपको देखने को मिल सकती है, बट जो ज़्यादा कंज्यूम होते हैं, डेली कंज्यूम होते हैं, खाने पीने की चीज़ें तो हम बंद नहीं कर सकते, दवाइयाँ खाना बंद नहीं कर सकते, और फार्मा आगे ही बहुत ज़्यादा पिटा हुआ है, तो मेरे को लगता है कि वहाँ पे आप थोड़ा बहुत लमसम अमाउंट लगा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।